जोति सचा जी कुछी दिनों में फ्रवरी माह समाप्ती के बाद मार्च महिने का आगमन हो जाएगा मार्च महिने में कौन से ग्रह अपना रासी परिवर्तन करने जा रहे हैं और इसे किन रासियों के उपर सक्रात्मक प्रभाव पढ़ने वाला है हर हर महादेव जैवाबा विद्यनाथ दोहजार चौबीस के मार्च महिने में कुछ ग्रह जो हैं अपनी रासी परिवर्तन कर रहे हैं क्योंकि ग्रह का रासी परिवर्तन करना समय के साथ होता है तो इस बार तीन ग्रह त्री ग्रही योग बना करके अपना रासी परिवर्तन करेंगे और एक सुर्ज जो मकर से कुम रासी पर जाएंगे बुद्ध, सुक्र, सुर्ज और मंगर ये चार ग्रह अपनी रासी परिवर्तन करने जा रहे हैं मार्च में तो साथ मार्च को बुद्ध और सुक्र दोनों बुद्ध मीन रासी में और सुक्र जो है वो कुम्भ रासी में रासी परिवर्तन करेंगे कुम्भ रासी पर चले जाएंगे सुर्ज कुम्भरासी पर मंगल भी कुम्भरासी पर तो जब सभी ग्रह कुम्भरासी पर जा रहे हैं और अपना रासी परिवर्तन करेंगे तो विशेश रूप से तीन रासी वालों के उपर ये त्रीग्रही योग जो लग रहा है उससे पैदा तीन रासी वालों को विशेश रूप से होने जा रहा है तो तीन राशी वाले जो हैं वो ब्रशव, कन्या और कुम्ब ये तीन राशी वालों के उपर ये त्रीग्रही योग का सकारात्मक प्रभाव पढ़ने जा रहा है जिससे तीन राशी वालों का धनलाव, भाग्योदय, आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी और त्रीग्रही योग से यह जो साथ मार्च को परिवर्तन होगा और आठ मार्च को सिवरात्ति है जिससे शीव जी की क्रपा विशेश रूप से ये तीन राशी वालों के उपर शीव तीकी भी क्रपा होगी और श्रीवजी डालेक्ट तीन रासी के उपर क्रपा करने जा रहे हैं तो तीन रासी वाले का पिसेश धन धान शम्रिद्धी युक्त यह मार्च महिना रहेगा